औरत को मर्द के लिए बनाया गया है और मर्दों को औरत के लिए, पर वो ढूंढती है ऐसे किसी जीवन साथी को जो औरत को विकसित कर सके, जिनके साथ औरत आगे बढ़ सके। लड़की चाहे किसी भी खूबसूरत लड़के से प्यार कर ले, पर वो इंतज़ार करती है ऐसे किसी लड़के को जो किसी लक्ष्य का पीछा कर रहा हो। हम लड़के मर्जी से जीते हैं, पर लड़की अपनी मर्जी कभी नहीं कर पाती। लड़कों से ज़्यादा लड़कियों की चाहत होती है मस्त लाइफ जीने की, जहाँ कोई टेंशन ना हो, कोई प्रॉब्लम ना हो। अगर तुम लड़की पटाकर ये सोच रहे हो कि वो ज़िंदगी भर तुम्हारा साथ देगी तो तुम गलत हो। उसके लाइफ में कोई भी गवर्नमेंट जॉब करने वाला बंदा या ऐसा कोई बंदा आ जाए तो वो तुम्हें छोड़ देगी। आज मैं ऐसे मर्दों के बारे में बोलने जा रहा हूँ, औरत जिनसे पट तो जाती है पर वो सिर्फ इनसे टाइम पास करती है। तो वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, सिलसिला प्यार का चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दो। सबसे पहले है ऐसे पुरुष जो लड़कियों जैसा व्यवहार करते हैं। कुछ कुछ लड़के होते हैं जिनका स्वभाव लड़कियों जैसा होता है, वो लड़कियों जैसे मेकअप और टीवी सीरियल की बातें करते हैं और लड़कियों की चुगलियों में शामिल होते हैं। इन लड़कों को लड़कियां हाथों कर देती है, पर इनके साथ कभी फ्यूचर प्लान नहीं बनाती। वो इन लड़कों से इसलिए प्यार करती है कि कोई भी उस लड़की को भी पहचाने, क्योंकि ऐसे लड़कों के आसपास बहुत सारे लोग होते हैं। सभी इन्हें घेर के बैठकर बातें करते हैं। ये हमेशा सुर्खियों में होते हैं। इनकी एक ही टाइम पर दो से ज़्यादा गर्लफ्रेंड होती है, पर जब ज़रूरत इनकी होती है तो कोई भी गर्लफ्रेंड को मुंह नहीं लगाती। ये लड़के लड़की के लिए सिर्फ टाइम पास बनकर रह जाते हैं। जब लड़की बोर हो रही होती है तभी एक सहेली की कमी को पूरा करने के लिए ऐसे लड़कों को बॉयफ्रेंड बनाती है। दूसरे तरह के पुरुष हैं जो बात बात पर गुस्सा हो जाते हैं, जो बात करने से पहले हाथ उठाते हैं, जिनमें समझदारी नाम की कोई चीज़ नहीं होती, चिल्लाकर बात करते हैं। ऐसे लड़कों को भी लड़कियां जल्दी हाँ बोल देती हैं, लेकिन वो सिर्फ इनको एक बॉडीगार्ड की तरह इस्तेमाल करती है। लड़कियां जानती है ऐसे लड़कों को पट्टा कैसे पहनाया जाता है। इन लड़कों की हालत कुत्तों जैसी हो जाती है। लड़की मुसीबत में हो तो ही इनका इस्तेमाल किया जाता है। लड़कियां ऐसे लड़कों को बड़ी समझदारी से इस्तेमाल करती है। ऐसे लड़कों के साथ घूमती फिरती है, फालतू लोगों को बॉडीगार्ड दिखाकर डराती है और बहुत ऐश करती है। पर जब ज़रूरत लड़के की होती है तो लड़की कहती है तुम बहुत गुस्सा करते हो, लड़कियों से सॉफ्टली बात करना चाहिए, गुस्सा शांत करो, हम कल मिलते हैं। वो इन लड़कों को टालती जाती है। तीसरे तरह के पुरुष हैं जो हमेशा रूल्स को फॉलो करते हैं। कुछ अच्छे लड़के होते हैं ना, जो सबकी बात मानते हैं, पढ़ाई में होशियार होते हैं, सज्जन टाइप के लड़के जो बात करने से पहले सॉरी बोलते हैं।
ऐसे लड़कों को भी लड़कियां जल्दी हाँ बोल देती हैं। लड़कियों को ऐसे लड़के बहुत पसंद होते हैं जो उनके लिए रोते हैं, जो हमेशा इनको याद करते हैं। लड़कियां ऐसे लड़कों को इसीलिए हाँ बोलती है क्योंकि ये लड़के बहुत शरीफ होते हैं। ये लड़की के एक स्माइल के लिए जान देने के लिए भी तैयार हो जाते हैं। लड़कियां ऐसे लड़कों को पटाकर अपना डिमांड शो करती है। अपना रोमांटिक फीलिंग पूरा करने के लिए ऐसे लड़कों को पटाती है। कोई उन्हें प्यार करे, कोई उनके पीछे पीछे घूमे, लड़कियां यही नशा पूरा करने के लिए ऐसे लड़कों को हाँ कर देती है। अपना गम भुलाने के लिए या ऐसे किसी बंदे को भुलाने के लिए जो इनको मुंह नहीं लगाता, ऐसे बंदों को बॉयफ्रेंड बनाती है। ये बंदे औरत की इस बात को समझ नहीं पाते, वो सोचते हैं लड़की को और टाइम देना चाहिए, ये सिर्फ इंतज़ार करते रहते हैं। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। लड़की पटाने के साइकोलॉजिकल लेक्चर चाहते हो तो सब्सक्राइब करो और प्राइवेट वीडियो देखो। वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद। आपका समय बहुत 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 ही अच्छा हो। खुश रहिए, अपना ख्याल रखिए। Bye bye.